दोस्तों, ये जो T V S L P forty six neo जो प्रिंटर है, इसमें आपको जो रेड कलर का जो इश्यू आती है यहाँ, जो फॉर एग्जांपल आपने इसके अंदर जो भी पेपर डाल दिया, उसका सब कुछ सही तरीके से डाल दिया, फिर भी आपको रेड कलर आ रहा है, तो एक बार स्विच ऑफ करके ऑन कर लेना। पीछे इसका स्विच स्विच ऑफ करने के लिए ऑप्शन है, स्विच ऑफ करके ऑन कर लेना। जब भी कंप्यूटर से आपने प्रिंट करते हैं, अपने कंप्यूटर से प्रिंट करती हैं, तो फिर भी इधर लाल कलर जो आती है, तो नॉर्मली दो इश्यू होती है। एक तो आपका जो दोनों यानी पेपर है ना जी, जो ये क्या बोलते हैं उसको, रिबन, रिबन बराबर डाला कि नहीं डाला देख लेना। तो इसको उठा करके इसका जो नीचे का जो स्लॉट है, ये थोड़ा सा ध्यान से देखिए, ये जो रोल जो होता है ना जी, ये जो प्रॉपर, ये जो इसका जो ये क्या कहते हैं उसको, जो इसको एक करेक्ट स्लॉट में बैठ गया कि नहीं बैठा। देखो इस तरीके से मैंने डाल तो गया, लेकिन ये हिल रहे, तो मतलब वो मतलब प्रॉपरली बैठा नहीं। अगर प्रॉपरली बैठेगा तो इस तरीके से आ, बिल्कुल हिलेगा नहीं। और मैंने इसको एक सॉफ्टवेयर भी दिखा रहा हूँ, वो जो लाल कलर का जो इश्यू आती है आपको, देखो ये देखो अभी टाइट हो गया, यानी वो प्रॉपर में प्रॉपरली बैठ गया। तो ये जो टाइट करने से आपको प्रॉपरली ध्यान से देखिएगा जी, ये जो व्हील आपको देख रहे हैं, इधर देखो ग्रीन कलर का, इधर एक ग्रीन कलर का व्हील है, ये घुमाने से नीचे का भी green colour wheel same RPM में घूमना चाहिए, ऊपर का जैसा नीचे का जैसा। समझ लीजिए ये जो प्रॉपर बैठा नहीं है, तो ऊपर का जो घुमा है ना जी, देखिए ये जो घुमा घुमा रहा है तो नीचे का नहीं घूम रहा है, वो फिक्सड वही रुक रहा है, देखिए है ना, वो नहीं घूम रहा है, लेकिन मैंने ऊपर का घुमा रहा है, ये ठीक नहीं है। आप एग्जैक्टली उसको जो गियर है उसके अंदर प्रॉपरली पकड़ के डालना होती है। देखो ये गियर में बढ़ गया, तो ये आपने थोड़ा सा देखिए, ये मैंने घुमा रहा हूँ, नीचे का भी एकदम प्रॉपरली उसको घूम रहा है। तो ये फर्स्ट स्टेप है इसका। और नेक्स्ट क्या है इसका जो सेंसर, ये जो है आप इस तरीके से पीछे लगाने से ये मतलब सेंस नहीं करेंगे, आपको मतलब रेड लाइट देना शुरू कर देंगे। ये भी आपने इस तरीके से मतलब सामने कर दीजिएगा थोड़ा सा, इसको एक हाथ से पीछे के, हाँ देखिए, यानी वो एक्चुअली क्या है, ये जितना भी आपका पेपर का जो गैप होता है ना जी, इसको सेंस करने के लिए रखा हुआ है ये जो सेंसर। और ये जो पेपर भी, ये जो स्टिक आपने देख रहे हैं ना, ये जो स्टिक, ये स्टिक का नीचे से ही आना है, पेपर ऐसा बैठना है। देखिए पेपर का भी आपने अगर देखेगा तो आ, इसका जो ये होता है ना जी, देखो इधर एक स्लॉट होती है, ये एक्चुअली एग्जैक्टली ऐसा लगाना है, ठीक है जी। आप इस तरीके से उल्टा भी लगा सकता है, लेकिन देखिए मैंने दिखा रहा हूँ, देखिए ये थोड़ा सा मतलब हिल रहा है, आप इसको उल्टा लगाने से इसको बिल्कुल हिलेगा नहीं, टाइट प्रॉपरली बैठे। और दूसरे एक बात बोलना है, जो पेपर इसके अंदर से आपने जो स्टिक में डाला है इसमें लूज होना चाहिए, यानी पेपर एकदम ईजीएस्ट वे में इसको घूमना चाहिए, तभी जाकर के आपको यानी ये जो मोटर है आगे खींच सकता है पेपर को, ठीक है जी। तो इतना सारे चीज़ आपने ध्यान रखना पहले, सबसे पहले, बाद में इसको ठीक से बंद करिए। ओके जी। तो आप इस तरीके से प्रेस करने से एक एक स्टिकर बाहर आना चाहिए। देखिए, देखिए ना जी, देखिए मैंने दिखा रहा हूँ, ये इस तरीके से बाहर आना चाहिए। और फिर भी आपको जब भी आपने सब कुछ सर्च कर दिया, सब कुछ ग्रीन, इधर ग्रीन लाइट जो है ना जी, देखिए, अगर इनके हिसाब आपने सब कुछ सेट कर दिया फिर भी आपको ग्रीन लाइट नहीं आ रहे, यानी प्रिंट करते टाइम तुरंत आपको कलर चेंज होके क्या कलर होती है समझ लीजिए आपको रेड लाइट होती है। उसी समय में आपको मैंने एक सॉफ्टवेयर दिखा रहा हूँ, ये इसका जो प्रिंटर का फैक्ट्री रीसेट करने के लिए एक ऑप्शन है। ये सॉफ्टवेयर देखो यहाँ, ये जो है, इसको आपने डबल क्लिक करके खोलिए। देखो ना, इसमें इतना सारा फाइल्स आती है, सारे फाइल खोलने की कोई ज़रूरत नहीं, मात्र एक ही फाइल खोलो, T V S L P forty five factory reset, ठीक है जी। आप इसमें सेट करिए और इसमें देखो पोर्ट सेटिंग में जाकर के देखो यूएसबी, क्योंकि ये जो यूएसबी पोर्ट है एक्चुअली, ये जो प्रिंटर मैंने यूएसबी केबल का थ्रू कनेक्ट किया हुआ है, तो यूएसबी पोर्ट क्लिक करके ओपन पोर्ट क्लिक कर देना। देखें ना, ओपन पोर्ट जब भी क्लिक कर दिया थोड़ा सा पेपर बाहर आ जाती है, यानी उसका मतलब वो पोर्ट सही हो रहा है। उसके बाद इधर यहाँ देखो आपने, यानी सेंसर एडजस्टमेंट करके है, देखो देखो यहाँ जाके देखो, यहाँ देखो कैलिब्रेट सेंसर बोल के है, ठीक है जी। इसको आपने कैलिब्रेट सेंसर में क्लिक कर देना, देखिए थोड़ा सा पेपर इस तरीके से बाहर आ जाती है। और इसमें आपको ये जो लास्ट पोर्शन में प्रिंट टेक्स्ट बोल करके यहाँ से टेक्स्ट प्रिंट करने के लिए भी ऑप्शन है। इसमें प्रिंट हेड टेस्ट बोल के जो बटन इधर दिया हुआ है, देखिए प्रिंट हेड टेस्ट, ठीक है जी। उसमें अगर क्लिक किया तो आपको इस तरीके से जो प्रिंट आ जाएंगे आपको, प्रिंट हेड टेस्ट, देखे ना जी। तो ये भी एक साइन है, इसको मतलब properly everything is working right. और इसमें लेफ्ट साइड में कॉन्फ़िगरेशन इन्फो भी आपने क्लिक कर सकता है, देखो इस पर कॉन्फ़िगरेशन जो भी है उसको भी प्रिंट आउट हो जाती है। तो ये सब ठीक है, यानी प्रॉपरली एवरीथिंग इज फाइन। तो मेनली क्या है, इसका सेंसर का एडजस्टमेंट यही है, कैलिब्रेट सेंसर, सेंसर एडजस्टमेंट, ये दोनों करना है तो आपको एकदम प्रॉपर वे में इसको चलेगा दोस्तों। ये जो software RainTech store dot com बोल के जो वेबसाइट है, W W dot Raintech, R A I N T E C H S T O R E dot com, वो वेबसाइट आपने विजिट कर दीजिए तो आपको ये उधर डाउनलोड्स में मिल जाएंगे। ये उसमें आपको calibrate L P forty six printer करके एक फोल्डर मिलेगा जी।